Microsoft PowerPoint 2010 के अंदर आप अपने ऑब्जेक्ट्स को मैनिपुलेट कर सकते हैं। किसी भी ग्राफिक्स ऑब्जेक्ट को आप मैनिपुलेट कर सकते हैं। इसमें आपकी पिक्चर इंक्लूडेड है, आपकी वीडियो, आपकी ऑडियो और स्मार्ट आर्ट। तो हम देखते हैं कि हम किस तरह इनको मैनिपुलेट कर सकते हैं। सबसे पहले आपके सामने पिक्चर है। जो भी पिक्चर आपने अपने स्लाइड के अंदर ऐड की हुई है, जब आप उसके ऊपर बीच में क्लिक करेंगे तो आपके सामने कंटेक्चुअल टैब आ जाएगा पिक्चर टूल्स का, और साथ ही पिक्चर के ऊपर छोटे-छोटे दायरे और डब्बे बने हुए आ जाएंगे। इसका मतलब ये है कि आप इन डब्बों को यूज़ करते हुए अपनी पिक्चर को रिसाइज कर सकते हैं, अपनी ग्राफिक्स को रिसाइज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, मैं अगर दायरे पे लेके जाता हूँ तो आप देखेंगे कि माउस कर्सर जो है मेरा वो दो तीरों के अंदर तब्दील हो जाता है। तो अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करूं और ड्रैग करूं तो मेरी पिक्चर बड़ी होती जाएगी। इसी तरह अगर मैं नीचे की तरफ ड्रैग करके क्लिक करूं तो छोटी होती जाएगी। और अगर मैं इसकी विड्थ को इंक्रीज़ करना चाहता हूं तो इस डब्बे के ऊपर रखकर मैं क्लिक करके ड्रैग करूंगा तो ये बड़ी हो जाएगी मेरी पिक्चर। इसी तरह अगर मैं इसको थोड़ा सा टिल्ट करना चाहता हूं अपनी पिक्चर को, तो ये जो ग्रीन दायरा है इसके ऊपर मैं जब लेके जाऊंगा अपने माउस कर्सर को तो एक राउंड तीर नज़र आएगा। आप इसके ऊपर क्लिक कीजिए और आपके पास चार तीर बने हुए आ जाएंगे जो आपको मेंशन करेंगे कि आप किस तरफ इसको मूव करना चाहते हैं। तो अगर मैं इसको थोड़ा सा मूव करूं तो ये टिल्ट हो जाएगा। इसी तरह अगर मैं इसको दूसरी तरफ मूव करना चाहूँ दोबारा तो वो भी मैं कर सकता हूँ। इसी तरह मैं अगर अपनी पूरी पिक्चर को मूव करना चाहूँ तो बीच में पिक्चर के रख कर मैं क्लिक करूँगा और फिर ड्रैग करूँगा तो ये पिक्चर मेरी मूव हो जाएगी। तो ये है पिक्चर को मूव करने का तरीक़ा। अब हम देखते हैं वीडियो। ये एक वीडियो जो मैंने इंसर्ट की हुई है, इसके साथ भी मैं इसी तरह चेंजेस कर सकता हूँ, छोटा बड़ा कर सकता हूँ, विड्थ को इंक्रीज कर सकता हूँ। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद इसकी पोजीशन थोड़ी सी मैं टेढ़ी वगैरह कर सकता हूँ और मूव कर सकता हूँ अपनी वीडियो को। इसी तरह मैं ऑडियो के साथ भी कर सकता हूँ। आइकॉन जो है उसका नज़र आ रहा, उसको भी मैं इस तरह बड़ा या छोटा कर सकता हूँ और इस तरह की चीज़ें मैं कर सकता हूँ अपनी ग्राफिक्स के साथ। इसी तरह अगर मेरे पास कोई शेप मौजूद हो तो मैं उसको भी इसी तरह छोटा बड़ा कर सकता हूँ या उसको मैनिपुलेट कर सकता हूँ, उसके अंदर टेक्स्ट ऐड कर सकता हूँ। उसके लिए अंदर टेक्स्ट ऐड करने के लिए मैं राइट क्लिक करूँगा और एडिट टेक्स्ट लिखूँगा, एडिट टेक्स्ट क्लिक करूँगा तो मैं चेंज कर सकता हूँ अपनी टेक्स्ट को भी। तो ये है Microsoft Powerpoint 2010 के अंदर टेक्स्ट को मैनिपुलेट करने का तरीक़ा और ऑब्जेक्ट या ग्राफिक्स को इटसेल्फ मैनिपुलेट करने का तरीक़ा।